नमस्कार, आज हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करेंगे कि जिसकी वजह से हर एक व्यक्ति जीवन में किसी न किसी कारण से दुखी अवश्य है। अब सुख और दुख की जब हम बात करते हैं तो जीवन के ये दो पहलू हैं, सुख और दुख। जीवन में कभी सुख ज़्यादा देखने को मिलते हैं, कभी दुख, क्योंकि जीवन क्या है, एक ग्राफ की तरह है, कभी अप्स एंड डाउन। तो यहाँ पर जब सुख आते हैं तो हम सब कुछ भूल जाते हैं और जब दुख आते हैं तो सब कुछ हमें याद आ जाता है। मगर अगर हम इन चीज़ों को समझ लें कि इसका कारण क्या है और कैसे इसको ठीक रखा जाए, क्योंकि होता क्या है कि नॉर्मली जब सब कुछ ठीक चलता है तो हम ना अपनी कुंडली को चेक करते हैं, ना हमें ग्रहों से कोई मतलब होता है, और कई बार हमारे थॉट्स भी होते हैं कि कहीं कुछ नहीं होता। मगर जब जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी आ जाती हैं, चाहे व्यापार हो या नौकरी हो या मैरिड लाइफ हो या बच्चों को लेके हो या और बहुत सारे तरह की घर से बीमारी ना जाने का नाम ले रही हो या कोई ना कोई बीमारी घर में परेशान कर रही हो, there are lots of thing जो जीवन में जातक को किसी न किसी कारण परेशान करती है, चाहे जातक कितना ही धनवान क्यों ना हो या कितना ही गरीब क्यों ना हो। गरीब के साथ तो जीवन में भगवान ने दुख दिए ही दिए हैं, मगर जो व्यक्ति धनवान है या जिसका काम धंधा अच्छा चल रहा है, तो यहाँ पर हमें बेसिकली क्या जीवन में दुखों का हम अंत कर सकते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको अपनी राय दूं तो निश्चित तौर पर अगर हम एक काम, आज सिर्फ एक रेमेडी की बात करेंगे और उस रेमेडी को हर कोई व्यक्ति को निश्चित तौर पर हमेशा फॉलो करना चाहिए। इससे होगा क्या, इससे जो जीवन में हमारे दुख हैं वो निश्चित तौर पर आपको कम होते दिखाई देंगे। आप एक बार करके देखिए रेगुलर, बड़े प्रेम भाव से, क्योंकि भाव का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है कि आप कितने भाव के साथ कोई कार्य कर रहे हैं। ईश्वर भी जीवन में सुनता है, बात यह है कि आप कितने भाव से उसको याद कर रहे हैं। मंदिरों में बहुत ज़्यादा आप चढ़ावा चढ़ा रहे हैं या किसी में बहुत पैसा है तो वो आपका दुनिया भर के भंडारे करा रहा है, ये अलग विषय है। आपके पास कुछ है या नहीं है, मगर आपके भाव कितने हैं, आप कितने भाव से किसी कार्य को समर्पित कर रहे हैं, चाहे भगवान की पूजा पाठ है या भगवान के बनाई हुई चीज़ों की सेवा कर रहे हैं, तो ये डिपेंड करता है आपकी इच्छा के ऊपर। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जीवन में दुख आते क्यों हैं, दुखों का कारण क्या है। Then फिर हम फाइनल रेमेडी की बात करेंगे कि वो रेमेडी कोई कर सकता है या नहीं कर सकता है, या सबको करनी चाहिए।
ये रेमेडी जो आज बताई जाएगी ये प्रैक्टिकली टेस्टेड है और रेमेडी को दो तरीके बताए जाएंगे करने के। आप पहला या सेकंड जो भी आपका समर्थ है उसके अनुसार चूज कर सकते हैं। It is very easy, everyone can do easily. कोई ये नहीं कह सकता कि मेरे पास ये ऑप्शन नहीं है, वो ऑप्शन नहीं है। आप कहीं भी रहकर इस रेमेडी को परफॉर्म कर सकते हैं पूरे दिन भर में। तो यहाँ पर सबसे पहले जीवन के अंदर सुख की बात होती है और दुख की। सुख किससे देखे जाते हैं? चंद्रमा से। जीवन में हमारी कुंडली का फोर्थ हाउस सुख भाव है, इसका मालिक और कारक क्या है? चंद्रमा। दुख क्या है? सैटर्न। सैटर्न शनि। शनि जो है जीवन में नेचुरल कारक दुखों का है। अब कुंडली के अंदर शनि कितना खराब होगा उतना ज्यादा दुख पैदा करेगा। अच्छा है तो दुख नहीं देगा। किसी प्लैनेट के साथ कॉम्बिनेशन में है या दृष्टि से संबंध बना रहा है तो उस प्लैनेट से रिलेटेड दुख देगा। फॉर एग्जाम्पल शुक्र के साथ है तो यहाँ पर मैरिड लाइफ के अंदर किसी न किसी प्रकार का दुख अवश्य पैदा करके रखेगा। हालांकि ये कॉम्बिनेशन पैसे के लिए बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, जातक को धनवान बनाएगा, जातक को हर प्रकार की लाइफ में ऐश देगा, मगर there is problem in definitely in married life. तो कई बार बहुत सारे ऐसे फैक्टर होते हैं जो हमें सामने वाले के, हमें लगता है अरे सामने वाला तो बड़ा खुश है, मगर अंदर खाने क्या प्रॉब्लम है ये तो वही जाने। तो यहाँ पर बेसिकली करना क्या है, अब दुख की बात करते हैं तो दुख के लिए जैसे आपको बताया कि सैटर्न शनि, शनि देव जो है वो दुख के कारक है। और आपने देखा होगा कि बहुत सारे मंदिरों में आज के समय सबसे ज्यादा शनि महाराज के मंदिर में लोग बाग या हनुमान जी के मंदिर में सबसे ज्यादा लोग जाते हैं। हनुमान जी के मंदिर में इसलिए जाते हैं कि भाई हनुमान जी जो हैं वो अगर प्रसन्न रहेंगे तो शनि कंट्रोल में रहेंगे, कुछ का मानना ये है और ये सत्य भी है। और शनि के मंदिर में इसलिए जाते हैं कि डायरेक्टली शनि महाराज को ही पकड़ लिया जाए तो जिससे कि हमारे दुखों का अंत किसी न किसी प्रकार हो जाए। और मैं खुद भी कई बार शनि मंदिर में जब गया हूँ तो मैंने देखा है कि काफ़ी अच्छे अच्छे पैसे वाले लोग जो हैं वहाँ पर बहुत अच्छे पूजा पाठ और सेवा भाव करते दिखे हैं। तो दुख जो शनि है उस शनि को कैसे हमेशा ठीक रखा जाए ये सबसे इम्पोर्टेंट है। तो देखिए एक सीधी सी बात है कि जो कोई भी प्लैनेट आपकी कुंडली में खराब रिजल्ट दे रहा हो, क्योंकि हमारे जो नाइन प्लैनेट हैं वो किसी न किसी चीज़ के कारक हैं, इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। ये हमारे जो नाइन प्लैनेट हैं जैसे सूर्य, चंद्र, बृहस्पति, शुक्र, ये सब किसी न किसी चीज़ के कारक हैं। तो यहाँ पर जो जिस चीज़ का कारक है, सिंपल सा है, उसके कारक भाव को पकड़ लीजिए, यानी कि जो उसके कारक वस्तु है उसको आप पकड़ लीजिए।
अब कारक वस्तु की बात करें तो शनिदेव किन चीजों के कारक है, सबसे पहले आपको ये समझना होगा। हर प्लानेट एक निर्जीव और एक सजीव, इन दो चीजों का कारक होता है। तो सजीव की जब बात करते हैं तो यानी कि जो व्यक्ति लाइव है, जो चीज लाइव है वो क्या है आपका, उसके सजीव। तो सजीव का मतलब कि आपने जैसे हम बात करते हैं या शनि का जो टॉपिक कराया था वहां आपने काफी डिटेल में बता रखा है शनि के बारे में, मगर जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो वो इस चीज को या कोई भी पहले भी देख चुके हो वो इस वीडियो को अगर आप समझते हैं तो शनि किन चीजों का कारक है, जो पक्षी हैं, पक्षियों में कौवे का कारक। और गलती से अगर आपको प्योर ब्लैक कौवा दिख जाए तो वो तो साक्षात ही शनि है। इसके अलावा शनि लेबर क्लास का, शनि क्या है, मजदूर, कर्म करवाता है, मेहनत करवाता है, तो लेबर क्लास वो शनि की है। शनि क्या है, हमारे जो बुजुर्ग लोग हैं, यानी कि जो गरीब और बुजुर्ग लोग हैं, ये सब शनि की कैटेगरी में आते हैं, लेबर क्लास। अब शनि की कारक चीजों को पकड़ लीजिए, उनकी सेवा भाव स्टार्ट कीजिए। यानी कि अगर आप व्यापार करते हैं या आपकी कोई फैक्ट्री है तो अपने लेबर क्लास का पैसा कभी मत रखिए, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कई बार हिसाब कर रहे हैं तो हिसाब करते हैं, बहुत ज़्यादा वो खींचतान करते हैं, उसका मन दुखी, दिल दुखा के जो है भेजते हैं कि तेरा जो है वो इतने दिन का नहीं हुआ, इतने दिन का हुआ, इसके पैसे काट ले उसके। ठीक है, हिसाब किताब अपनी जगह है, मगर इतना भी ना कीजिए कि सामने वाला मन से बद्दुआ दे के जाए। ऐसा कार्य नहीं करना है। लेबर क्लास कोई भी है, दस बीस रुपये आप लाखों रुपए कमा रहे हैं, दस बीस रुपये उसे फालतू दे देंगे, सौ पचास रुपये फालतू दे देंगे तो कौन सा आपका नुकसान हो जाएगा, मगर वो सौ पचास रुपये आपको कितने का फायदा देंगे इसका आपको कभी अंदाजा नहीं है। आपको अगर सिंपल वे में कहूं तो ये तो अलग विषय है कि आप मजदूरों का ध्यान रखिए, बड़े जो गरीब लोग हैं उनकी सेवा कीजिए, ठीक है, मगर सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, आप कुछ करें ना करें, आप डेली कौवों को रोटी, या मैं कहूँगा कि जब आप अपना भोजन करने बैठें तो उनके नाम की एक रोटी अवश्य निकाला करें। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको रेमेडी बता दें कि अगर आपको दुखों का परमानेंट अंत करना है, जीवन में ऐश की प्राप्ति करनी है, अब ऐश तो हर आदमी करना चाहता है, लग्जरी चीज़ों को हर कोई आदमी से उठाना चाहता है क्योंकि इसी के लिए पैसा कमा रहे हैं, तो करना क्या है, कौवों को पनीर खिला के देखिए। पनीर, पनीर जो है वो शुक्र है और कौवा क्या है, शनि। आपने शुक्र और शनि को कंबाइंड कर दिया। शुक्र शनि जब ये कंबाइंड होंगे तो दोनों मिलके क्या होंगे? उच्च का केतु। केतु नॉर्मली कुंडली में खराब होता है। अब केतु को जब आप उच्च का कर लेंगे तो यहाँ पर ये केतु क्या आपके संतान का कारक, आपके संतान के सुखों में वृद्धि करेगा। संतान कहना नहीं मान रही है तो उसमें ये सपोर्ट करेगा। केतु क्या है? हमारे कमर दर्द, पैरों में तकलीफ और हमारे और बहुत सारे रोगों कारक। तो केतु के बारे में बात करके तो केतु को ये ठीक करेगा। केतु क्या है? जब कुंडली में खराब होगा तो जीवन में व्यर्थ की भागदौड़ लगी रहेगी, क्योंकि पैरों में चक्कर का कारक है, उसको ठीक करेगा। जब आप ये रेमेडी स्टार्ट करेंगे then you will find in few days कि आपका केतु ग्रेजुअली ठीक होना स्टार्ट हो गया। जब ठीक होना स्टार्ट होगा तो उसके सिम्टम क्या होंगे कि आपके जीवन में आराम पैदा होगा, आपको बहुत ज़्यादा भागदौड़ नहीं करनी पड़ेगी। जीवन में कार्य तो सभी लोग करते हैं, कुछ लोग बैठ के बड़े आराम से करते हैं, कुछ एसी के अंदर आराम से बैठे अपना काम धंधा चला रहे हैं, कुछ लोग बड़ा पसीना बहा के पैसा कमा रहे हैं, कोई धूप के अंदर चक्कर लगा रहा है, कुछ आपका गाड़ी के अंदर चक्कर लगा रहा है, तो चक्कर दोनों के लग रहे हैं। तो यहाँ पर केतु अच्छा होगा, रोटी खिलाएं, चार पैसे आपको लगता है कि आपका सामर्थ्य है तो आपके अंदर प्रेम भाव हो, दस बीस रुपए का पनीर कौवों को जरूर डाल दें। और कौवा एक ऐसा पक्षी है जो आपको नॉर्मली सभी जगह पे मिल जाएगा। बस केवल ध्यान एक बात का रखें कि कभी भी आपको अपने घर की छत पर यह कार्य नहीं करना है। घर की बालकनी में कर सकते हैं, बालकनी का जो कोई आउटडोर है वहाँ कर सकते हैं, पार्क में कर सकते हैं, कहीं आपकी दुकान है सामने कौवे वगैरह पक्षी सारा दिन कहीं ना कहीं मिल जाते हैं, वहाँ कर सकते हैं। बट डेली का नियम बना लें कि जब भी कौवे मिले, एक बार, दो बार, तीन बार, ये भाव की बात है, करके देखिए। और I am hundred percent sure कि आपको डेफिनेटली जब आप ये स्टार्ट करेंगे तो आपको 40-45 दिन के अंदर ही इसके रिजल्ट महसूस होने स्टार्ट हो जाएंगे। इसकी सेवा करने से बेसिकली Lal Kitab में भी क्या लिखा गया है कि अगर धन की कमी हो रही हो तो आपको कौवों की सेवा करें, कौवों को रोटी डालें। तो कौवों को जितना खुश रखेंगे, पनीर खा के कौवा बहुत ज़्यादा खुश होता है, इसलिए मैंने पनीर का जिक्र किया। आप कहेंगे कि पनीर महंगी चीज़ है और आपने ये एडवाइस कर दी, कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। कौवों को अगर रोटी भी डालेंगे तो भी, या कौवों को कुछ भी डालें आप, what ever, जो भी आप प्रेम भाव से डालेंगे, डालना शुरू कीजिए, भाव अच्छा होना चाहिए तो आपको रिजल्ट आएंगे, गारंटेड आएंगे। धन की समस्या ठीक होगी, जीवन के अंदर जो दुख हैं वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो जाएंगे। तीसरा, आपका सबसे इंपॉर्टेंट, आप व्यापार करते हो, नौकरी करते हो, आपके कैरियर के अंदर आपको ग्रोथ निश्चित तौर पर देखने को मिलेगी, क्योंकि शनि क्या है, कैरियर, टेंथ हाउस, कर्म भाव, हमारी जो करंट कुंडली होती है उसके अंदर अलग अलग राशि कोई भी हो सकती है। तो आप कहेंगे कि मेरे दसवें घर में तो सिंह राशि है तो उसका मालिक तो सूर्य हो गया, किसी की स्कॉर्पियो राशि है उसका कहेगा मंगल हो गया, वो उसको थोड़ी देर को भूल जाइए। नेचुरल कारक कौन है? नेचुरल कारक सैटर्न है। सैटर्न को पकड़ लीजिए, सैटर्न को पकड़ लिया, 90% प्रॉब्लम सॉर्ट आउट। तो यहाँ पर आज अगर आप इस रेमेडी को परमानेंट अपने जीवन में बिना किसी कुंडली को दिखाए, क्योंकि शनि किस प्रकार के दुख देगा तो उसके लिए आपको प्रॉपर अपने चार्ट पे जाना होगा, क्योंकि कुंडली के जो हमारे ट्वेल्व हाउसेस हैं ये अलग अलग चीज़ों से संबंधित होते हैं। तो जीवन में शत्रु परेशान करेंगे, या आपके माता के सुखों में कमी होगी, या माता के हेल्थ इशू होंगे, या बच्चों के सुखों में कमी होगी, या एजुकेशन में प्रॉब्लम होगी, या मैरिड लाइफ में समस्या आएगी, या लंबी बीमारी के योग हैं, मकान के योग हैं, ये सारा का सारा आप एग्जैक्टली अपने चार्ट से एनालाइज करेंगे। मगर अगर आप अपना चार्ट एनालाइज नहीं करते हैं और स्थिति कैसी भी है, अच्छी है खराब है, थोड़ा धैर्य रखिए। अगर आपकी स्थिति अच्छी है तो भी स्टार्ट कर लीजिए, ताकि जब भी शनि अपने वर्ष फल के अनुसार या गोचर के अनुसार आपको खराब फल देने के लिए आए तो वो खराब फल नहीं देगा। ये बहुत ज़्यादा अगर कुंडली में खराब हुआ तो उतने खराब फल नहीं देगा, क्योंकि आपने उसकी रेमेडी ग्रेजुअली स्टार्ट कर दी, तो it will improve your Saturn gradually. तो ये रेमेडी जब लगातार करते रहेंगे, जीवन का एक नियम बना लेंगे, तो ये आपके सैटर्न को पूरी तरह ठीक कर देगा। और कई बार हम देखते हैं कि साढ़े साती वगैरह आती है, जब परेशान होते हैं तो पंडित जी के पास पहुंच जाते हैं, तो साढ़े साती या राहु दो प्लैनेट्स के नाम पर डरा दिया जाता है, तो वहां पर फिर हम शनि मंदिर जाना स्टार्ट कर देते हैं। That is another thing, but this remedy will give you excellent result in long life. आपको इस चीज़ का पालन हमेशा करना चाहिए और मैं स्वयं भी ये कार्य अपने जीवन में हमेशा करता हूँ और इन चीज़ों से रिजल्ट आए हैं, क्योंकि मैं जो भी चीज़ें आपको शेयर करता हूँ वो प्रैक्टिकली पहले टेस्ट की है कि ये काम करती है नहीं करती है। पहले ही बहुत सारी रेमेडीज़ की बात करी है कि किस के लिए, किस प्लेनेट के लिए कौन सी रेमेडी की जाए, तो वहाँ पर वो सारी चीज़ें टेस्ट की है कि अच्छा ये अगर बताई गई है तो इससे क्या होगा, तो उसको कुछ दिन किया, अच्छा इसके ये रिजल्ट आते हैं। कभी किसी से कराया जो आपके नियर बाई था, मेरे नियर बाई था, तो उससे कराया, कराने के बाद पूछा कि अब बताओ क्या रिजल्ट है। लोगों के जब फीडबैक आए, then आपके साथ चीज़ें शेयर की जा रही हैं। तो रेमेडीज़ डेफिनेटली वर्क। तो रेमेडीज़ के दो प्रकार हैं, एक स्पेसिफिक एक स्टैंडर्ड। ये स्टैंडर्ड रेमेडी है, स्पेसिफिक वो रेमेडी होती है जो आप प्रॉपर एक रिपोर्ट देखकर एनालाइज करते हैं। जैसे डॉक्टर जो है प्रॉपर रिपोर्ट्स वगैरह टेस्ट करा लिए, उसके बाद एक बता दिया। एक होता है डॉक्टर ने नब्ज देखकर आपको चेक किया और आपको कुछ मेडिसिन लिख दी।
तो यहाँ पर स्टैंडर्ड रेमेडी को लॉन्ग लाइफ फॉलो करेंगे तो आपको जीवन में कभी किसी प्रकार की समस्या ज़्यादा नहीं आएगी। और सैटर्न अगर आपका अच्छा हुआ तो आपको और ज़्यादा अच्छे परिणाम देगा, आपके कारोबार को निश्चित तौर पर बहुत ज़्यादा हाइट्स पर ले जाएगा। तो आज हमने बात करी इसके बारे में कि निश्चित तौर पर हम दुखों का अंत कर सकते हैं। तो धैर्य रखिए, विश्वास कीजिए और कीजिए, क्योंकि आपकी सोच ही आपको जीवन में राइज करेगी। अगर आप ये सोचेंगे कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, नेगेटिव सोच रखेंगे तो वाकई कुछ नहीं होगा। और अगर ये सोच रखेंगे नहीं हो सकता है, आज अच्छा नहीं होगा कल अच्छा होगा, ईश्वर सुनेगा, पॉजिटिव सोच, बी ऑलवेज पॉजिटिव। पॉजिटिव सोचोगे तो पॉजिटिव होगा, नेगेटिव सोचोगे तो नेगेटिव ही होगा। बहुत सारे मैंने लोग देखे हैं, अरे मेरा तो काम धंधे बेकार है, अच्छा भी चल रहा होगा तो हमेशा रोते रहेंगे। एक दिन जीवन में अवश्य रोते हैं। हमेशा ये कहिए सब ईश्वर का आशीर्वाद है, ठीक चल रहा है। खराब भी है तब भी कहिए ईश्वर का आशीर्वाद है, ठीक चल रहा है। क्योंकि खराब की स्थिति कितनी खराब हो सकती है उसका हमें आइडिया ही नहीं है। जरा सी परेशानी जीवन में आ गई तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। परेशान नहीं होना है, पॉजिटिव सोचना है। पॉजिटिव सोचोगे तो पॉजिटिव होगा, दूसरों के आगे रोने से कुछ नहीं होगा। क्योंकि जितना अपने आप को कमज़ोर दिखाओगे सामने वाला उतना हावी होगा। और हमेशा नहीं सब ठीक है तो हमेशा सब ठीक ही होगा। हंसते के साथ सौ लोग खड़े हैं, रोते के साथ कोई नहीं खड़ा होता। इस बात को जीवन में ध्यान रखिए। तो आगे हम बात करेंगे, आज हमने बात करी दुखों का अंत कैसे किया जाए परमानेंट your आपकी लाइफ से। आगे बात करेंगे कि आपको परमानेंट सुखों की प्राप्ति कैसे हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा सुख कैसे प्राप्त कर सकें, कौन सी ऐसी रेमेडी है जो परमानेंट हमें करनी ही चाहिए, हर एक व्यक्ति को करनी चाहिए। बहुत सिंपल रेमेडी है, बट जब आप उस रेमेडी को करेंगे तो 40 दिन के अंदर definitely you find the result. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।